हाय गाइस, मेरे चैनल में आपका स्वागत है और मेरा नाम Rati Agnihotri है। दोस्तों, आज के कार्यक्रम में हम hindi में बातचीत करेंगे क्योंकि आज का प्रोग्राम hindi के लेखकों पर, बल्कि यूँ कहिए कि hindi के तीन बहुत प्रख्यात कवियों पर केंद्रित है। कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो बनाए थे, एक सीरीज़ बनाई थी जिसमें मैंने अंग्रेज़ी के कुछ प्रख्यात कवियों के बारे में बातचीत की थी कि हम इनको इनकी कविता के माध्यम से तो ज़रूर जानते हैं, लेकिन कविता के अलावा अपनी आजीविका अर्जित करने के लिए ये कवि क्या करते हैं, किस प्रकार की ये नौकरियाँ करते थे या फिर किस प्रकार का व्यवसाय करते थे, इस बारे में मैंने एक वीडियो बनाया था। क्योंकि दोस्तों, जो लेखन की दुनिया है, लेखन से सीधे तौर पर आमदनी होना, अपनी आप अपनी लाइवलीहुड निकाल पाए लेखन से, ये इम्पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन बहुत ही मुश्किल है, यानी न के बराबर एक बेहद टेढ़ी खीर है। तो आज के समय में तो फिर भी कुछ ऐसे आपको अ, मिल जाएंगे प्रोफेशनल राइटर्स जो कि सिर्फ राइटिंग से अपनी आजीविका अर्जित करते हैं, लेकिन फ़र्ज़ कीजिए पुराने अ, समय में जब वैसे भी ऑप्शंस लिमिटेड थे और उस प्रकार से राइटिंग के मार्केट नहीं थे, तो उस समय के जो लेखक थे उनके लिए कितनी एक इस जिसको कह सकते हैं कितना बड़ा संघर्ष रहा होगा। और अ, सिर्फ लेखन से आजीव आजीविका अर्ज करना अ, बिल्कुल भी उनके लिए संभव नहीं रहा होगा। तो इसलिए इस सीरीज़ में अ, हम ऐसे लेखकों के बारे में बातचीत करेंगे, ऐसे राइटर्स के बारे में जो कि बहुत फेमस थे, अ, लेकिन हम उनकी राइटिंग के अलावा अ, वो अपनी आजीविका अर्जित करने के लिए, अपनी लाइवलीहुड के लिए क्या करते थे, इसके बारे में हम नहीं जानते, तो हम इसके बारे में जानेंगे। तो आज मैंने तीन हिंदी कवि लिए हैं दोस्तों आज के एपिसोड में, अ, Ramdhari Singh Dinkar जी, surayant tripathi nirala जी और harivansh rai bachhan जी। इन तीनों के बारे में हम जानेंगे, यानी कि इनकी प्रोफेशनल लाइफ के बारे में हम जानेंगे। अ, तो Ramdhari Singh Dinkar अ, जी के बारे में कौन नहीं जानता, hindi के प्रख्यात कवि, अ, जिन्हें, अ, जिन्हें राष्ट्र कवि अ, की उपाधि से भी सम्मानित किया गया। हम उन्हें राष्ट्रकवि दिनकर के नाम से जानते हैं। इनकी कविताएं जो है तो भिन्न भिन्न शैलियों में इन्होंने कविताएं लिखी हैं, लेकिन इनकी कविताएं देश प्रेम की ऊर्जा से ओतप्रोत हैं, तो बहुत मौ- और बहुत ही परफॉर्मेंस ओरिएंटेड पोएम्स भी हैं इनकी। अ, तो बहुत मौक़ों पर, अ, बहुत मंचों पर इनकी कविताओं का पाठन किया जाता है। रा-, राष्ट्रकवि दिनकर जी, Ramdhari Singh Dinkar जी। तो राष्ट्रकवि दिनकर का जन्म 1908 में महाराष्ट्र के एक सामान्य किसान परिवार में बिहार के बेगूसराय जिले के गांव में हुआ। अब Ramdhari Singh Dinkar मात्र दो वर्ष के थे जब उनके पिता का निधन हो गया। तो जाहिर सी बात है कि एक सामान्य से परिवार से आते थे, कोई बहुत पैसे वाले परिवार से, संपन्न परिवार से नहीं आते थे, और इतनी कम आयु में ही पिता का निधन हो गया, तो परिवार के भरण पोषण की जिम्मेदारी उन पर आ पड़ी। अ, तो बहुत कम आयु से ही रामधारी अ, सिंह दिनकर ने जो है काम करना अ, शुरू कर दिया, और उन पर बहुत ज़्यादा इस बात का हम कह सकते हैं प्रेशर था, दबाव था कि किस प्रकार से अपने अ, परिवार के लिए आजीविका अर्जित की जाए।
तो सबसे पहली जो अगर हम दिनकर के कार्यक्षेत्र की बातें करें तो ये बहुत ही एक विस्तृत कार्यक्षेत्र है। अध्यापन से लेकर अध्यापन से इनके करियर की शुरुआत हुई, एक स्कूली टीचर बनी सबसे पहले, फिर अध्यापन से लेकर विभिन्न सरकारी नौकरियाँ की, बहुत से प्रतिष्ठित पदों पर भी रहे और फिर सरकारी नौकरी से लेकर राजनीति तक का सफ़र इन्होंने तय किया। सबसे पहली जो इनकी नौकरी लगी, बीए पास करने के बाद एक अध्यापक के तौर पर लगी, एक विद्यालय में अध्यापक के पद पर कार्य किया। इसके पश्चात 1943 से 1947 में दिनकर ने बिहार सरकार की सेवा में उप रजिस्ट्रार और प्रचार विभाग के उपनिदेशकों के पद पर कार्य किया। तो यहाँ एक बहुत ही दिलचस्प रोचक किस्सा है, क्योंकि Ramdhari Singh Dinkar, राष्ट्रकवि दिनकर, जाहिर सी बात है तो कविताएँ लिखते थे और उनकी जो कविताएँ हैं विद्रोही स्वभाव की भी होती थी, देश प्रेम के भाव से ओतप्रोत होती थी, तो अंग्रेज़ों के कुछ कुछ विरुद्ध विरुद्ध ही होती होंगी। तो उस समय अंग्रेज़ी शासन था जब दिनकर की नौकरी लगी थी और सरकारी नौकरी पर उनको अंग्रेज़ी प्रशासन ने रखा था। लेकिन जब वो नौकरी करने लगे और उनको, उनके प्रशासन को पता चलने लगा, अंग्रेज़ी प्रशासन को, कि उनकी कविताएँ तमाम पत्र पत्रिकाओं में छप रही है, और जब उनकी कविताओं की टोन से वो वाकिफ़ हुए, परिचित हुए, तो उन्हें लगा कि हमने तो ये गलत व्यक्ति को नौकरी पर रख लिया और इस प्रकार के देशभक्त व्यक्ति को नौकरी पर रख के हमने शायद कोई गलती की। तो उसके बाद अंग्रेज़ी प्रशासन ने राष्ट्रकवि दिनकर को, जिसे हम कह सकते हैं कि टॉर्चर करना शुरू किया, उनको बेहद परेशान करना शुरू किया, उनका कई जगह तबादला कराया गया, उनको कई वार्निंग्स भी दी गई। बहरहाल 1947 में जब देश आज़ाद हुआ, जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई, तो फिर दिनकर की बिहार विश्वविद्यालय में सीनियर टीचिंग पोजीशंस में नियुक्ति हुई। फिर 1952 में जब भारत के प्रथम संसद का निर्माण हुआ तो दिनकर को राज्यसभा के सदस्य के रूप में चुना गया और 12 वर्षों तक ही संसद के सदस्य रहे। फिर भागलपुर विश्वविद्यालय के कुलपति भी बने और फिर भारत सरकार के हिंदी सलाहकार के रूप में आखिर में उन्होंने काम किया। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके का एक विस्तृत कैनवस है Ramdhari Singh Dinkar का, कि जहाँ तक उनकी कविता के अलावा जो प्रोफेशनल लाइफ हो किस प्रकार से टीचिंग से शुरू की, फिर सरकारी नौकरी और फिर जिस प्रकार से भारत सरकार के हिंदी सलाहकार के रूप में कार्य किया, फिर राजनीति से जुड़े, तो एक इसमें एक डिप्लोमेट, एक उनकी उनकी जो प्रोफेशनल लाइफ है उसमें एक आप डिप्लो डिप्लोमेट की भी छाप दे सक देख सकते हैं कि सरकारी नौकरियों से लेकर एक प्रकार से उन्होंने डिप्लोमेट तक का जीवन व्यतीत किया। तो अब हम दूसरे कवि जिनकी जिनके बारे में हम बात करेंगे वो है surayant tripathi nirala, और दिनकर से काफ़ी पहले के समय के हैं। इनकी जन्म की जो एग्जैक्ट डेट है उसको लेकर काफ़ी मतभेद हैं, लेकिन ज़्यादातर जो वेबसाइट जो सोर्सेज हैं उन्होंने इनके जन्म की तिथि 1896, जन्म का जो साल है 1896 दिया हुआ है। तो निराला जी हिंदी भाषा के प्रमुख छायावादी कवियों में से ए, एक हैं और इनका जन्म बंगाल में हुआ।
अब निराला के जीवन की जो राहें थीं वो दिनकर से काफ़ी भिन्न थीं और जिस प्रकार हम देख हम देख हम देख सकते हैं कि जब हमने Ramdhari Singh Dinkar जी की बात की तो इनका जीवन सरकारी नौकरियों में ही ज़्यादातर रहा। मतलब एक प्रकार से इनके पास हम कह सकते हैं कि एक सिक्योर जॉब रहा ज़्यादातर टाइम भारत के आज़ाद होने के बाद। लेकिन जो surayant tripathi nirala है उनकी लाइफ में इस प्रकार की कोई फाइनेंशियल सिक्योरिटी नहीं रही और ये बहुत ही अभावों में इनका जीवन बीता। और जिसे कह सकते हैं हम बहुत ही अभावग्रस्त ये पूरे जीवन रहे। हालांकि इतने अभावग्रस्त रहते हुए भी इन्होंने दूसरों की मदद करने से कभी नहीं चूके, लेकिन इनका खुद का जीवन एक जिसे कह सकते हैं बहुत ही गरीबी में बीता। तो महाकवि निराला ने अपनी आजीविका अर्जित करने के लिए विभिन्न कार्य किए, छोटी मोटी नौकरियों से लेकर विभिन्न प्रकाशकों के लिए प्रूफ रीडिंग का कार्य किया और विभिन्न पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया। समन्वय नाम की एक पत्रिका थी जिसका उन्होंने संपादन किया। अब महाकवि निराला का स्वभाव विद्रोही था और इनके समय के अनुसार, क्योंकि जिस समय ये कविताएं जिन्होंने लिखना शुरू किया होगा तो उस समय जाहिर सी बात है अंग्रेजी शासन था, इनके समय के अनुसार इनकी कविताएं काफ़ी अनकन्वेंशनल भी मानी जाती थी। तो इन्हें कम से कम अपनी कविताओं से ये आजीविका अर्जित बिल्कुल नहीं कर पाई, यानी इनकी कविताएं उनके लिए कोई भी आय का इनकम का सोर्स नहीं बन पाई महाकवि निराला के लिए। तो इनका पूरा जीवन आर्थिक विपन्नता और कष्टों में बीता। महादेवी वर्मा और जयशंकर प्रसाद के साथ निराला हिंदी साहित्य के छायावादी युग के प्रमुख स्तंभ माने जाते हैं। तो ये थे surayant tripathi nirala. अब तीसरे कवि जिनके बारे में मैं बातचीत करूंगी वो है harivansh rai bachhan जी, अमिताभ बच्चन जी, मशहूर एक्टर अमिताभ बच्चन जी के पिता, जिनके बारे में हम सभी जानते हैं। harivansh rai bachhan का जन्म 1907 में इलाहाबाद में हुआ और harivansh rai bachhan की अगर कविताओं की अगर हम बात करें तो इसमें मधुशाला जो उनकी कृति है वो सबसे अधिक प्रसिद्ध है। आपको यूट्यूब पर तमाम जगहों पर मधुशाला के इतने वर्जन्स मिल जाएंगे कि गिनना मुश्किल है, इतनी रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगी। अलग-अलग तरीके से लोगों ने इसे अपनी आवाज़ में, अपने अंदाज में मधुशाला को प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। तो Ramdhari Singh Dinkar की अगर बात करें तो ये जो है ये एजुकेशन बैकग्राउंड से संबंधित थे। तो इनका अधिकतर करियर कविता लेखन के अलावा इनका जो करियर, अगर करियर की बात करें तो एकेडमिक्स से ये जुड़े रहे, जुड़े रहे, यानी शिक्षा के क्षेत्र से, टीचिंग के क्षेत्र से जुड़े रहे। इनकी शिक्षा भी काफ़ी विधिवत तरीके से हुई, जबकि जो पहले दो हमने कवियों की बात की थी, चाहे वो निराला हो या दिनकर हो, इनकी शिक्षा जो है वो विधि उतने विधिवत तरीके से नहीं हुई। विशेष करके अगर हम निराला की बात करें तो निराला ने अधिकतर ज्ञान अपना स्वाध्याय स्वाध्याय द्वारा अर्जित किया, यानी खुद ही किताबें पढ़ के खुद ही स्वाध्याय द्वारा उन्होंने संस्कृत सीखी और भी विभिन्न भाषाएं सीखी। लेकिन harivansh rai bachhan की एक बाकायदा कॉलेज एजुकेशन रही। उनकी शुरुआती शिक्षा तो उनकी अपने गांव में ही हुई, लेकिन उसके बाद इलाहाबाद इलाहाबाद में हायर स्टडीज़ के लिए गए और इलाहाबाद के अलावा के कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी इंग्लैंड गए, जहाँ इन्होंने अंग्रेजी भाषा के प्रख्यात कवि डब्ल्यू बी ईट्स की कविताओं पर शोध किया।
तो 1941 से 1952 तक harivansh rai bachhan इलाहाबाद विश्वविद्यालय में अंग्रेजी साहित्य इन्होंने पढ़ाया, अंग्रेजी साहित्य के प्रोफेसर रहे। और फिर 1955 में कैम्ब्रिज से वापस आने के बाद भारत सरकार के विदेश मंत्रालय में हिंदी विशेषज्ञ के रूप में नियुक्त हुए। तो हम देख सकते हैं कि पैरेलल्स हैं कि जिस प्रकार से दिनकर का करियर एक प्रकार से डिप्लोमेटिक सा सरकार से जुड़ा था, उसी प्रकार harivansh rai bachhan का करियर भी एक प्रकार से डिप्लोमेटिक सा सरकार सरकारी नौकरियों से जुड़ा हुआ था। और यहाँ एक चीज़ हमें बहुत से लेखकों में देखने को मिलती है, चाहे वो अंग्रेज़ी लेखक हो या हिंदी के लेखक हो, कि बहुत सारे लेखक जो हैं वो अल्टीमेटली शिक्षा के क्षेत्र में एकेडमिक्स में अपना करियर बनाते हैं। शायद इसकी वजह एक तो ये होती है कि एकेडमिक्स में उनको एक सेफ़ नौकरी मिल जाती है और इससे उनको लेखन का समय भी मिल जाता है, क्योंकि एकेडमिक्स में आपका काम ही पढ़ना लिखना होता है। तो शायद पढ़ने लिखने के काम से वो कनेक्टेड रहते हैं और शायद इससे अपने लेखन के कार्य में शायद थोड़ी तारतम्य बैठती है और थोड़ी आसानी होती है बजाय इसके कि आप कोई बिल्कुल ही दूसरी नौकरी करें अपने लेखन से अलग थलग। लेकिन इसके अलावा हमें फिर भी ऐसे भी बहुत से लेखक मिलते हैं, खास करके मैंने देखा इंटरनेशनल राइटर्स जो हैं, जो कि ना तो एकेडमिक्स में होते हैं ना ही वो जर्नलिस्ट होते हैं, बल्कि बिल्कुल ही अलग सा ही काम करते हैं, जो कि उनके राइटिंग प्रोफेशन से बिल्कुल रिलेटेड नहीं होता। और उनके अनुसार उनकी जो थ्योरी है इससे उनकी राइटिंग को और क्रिएटिविटी मिलती है, रचनाशीलता मिलती है, क्योंकि अगर आप कोई लेखन का ही जॉब करते रहें और फिर उसके बाद आपको राइटिंग भी करनी है, क्रिएटिव राइटिंग, तो आपकी क्रिएटिव राइटिंग पर एक नकारात्मक प्रभाव डालता है, ऐसा कुछ लेखकों का मानना होता है। तो बहरहाल आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो दोस्तों लाइक करें और चैनल को subscribe ज़रूर करिए और कमेंट्स में आप सुझाव भी दे सकते हैं कि इस प्रकार के आप और कौन से वीडियोस देखना चाहते हैं। तो दोस्तों thank you so much for listening, bye for.